सेलो दोस्तों बहुत स्वागत आपका अमारे चैनल पर आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ Monosap O200MG टेबलेट के बारे में इसको मैनुफेक्टर करती है Ayristo Pharma और प्राइस की बात करें तो 10 टेबलेट के हैं 100 पेच्ची रुबे तो आई दोस्तों जानते हैं Monosap O200MG किन किन समझाव में लेने की सला दी जाती है इसको लिजाने वाली डोज क्या है और साथ ही जानेंगे इससे वने वाले साइड इफेट्स के बारे में दोस्तों इसमें C4 Doxim Salt है जो की एंटी बायोटिक दवाओ के वरग से संबन्दित है यह बैक्टेरिया की विकास को रुकता है इंफेक्शन पैदा करने वाले बैक्टेरिया को मारता है इसलिए इस टेबलेट को डोक्टेर दौरा विबिन पर करके इंफेक्शन को दूर करने के लिए प्रेस्क्रेप किया जाता है जैसे कि यूरिन इंफेक्शन के काण मुतर मारंग में जलन होती है या पिर मुतर रुक रुक के आता है इसके लवा ब्रॉंकाइटीज, निमोनिया, फैफडो में इंफेक्शन, सवसंद समंदी समस्यव में इस टेबलेट को प्रेस्क्रेप किया जाता है काण में इंफेक्शन के काण पस आता है तो ऐसी परिस्तिती में भी इस टेबलेट को प्रेस्क्रेप किया जाता है अगर बोडी में कहीं पर खरोच है या फिर गाव है तो उसमें इंफेक्शन ना हो और गाव को बढ़ने के लिए भी इस टेबलेट को प्रेस्क्राइब किया जाता है दोस्तो इन समझाओ के अलावा भी कई पर करके बैक्टिरियल इंफेक्शन को दूर करने के लिए डॉक्टर अपने अनुगाओ के आदार पर इस टेबलेट को प्रेस्क्राइब कर सकते हैं वैसे दोस्तो देखा जाए तो सीफो डॉक्सिम एक सेफ एंटिबायोटिक है इससे होने वाले साइड इफेक्ट भी बहुत ही कम है और ये काफी इफेक्टिव भी है इसलिए कई पर करके बैक्टिरियल इंफेक्शन को दूर करने के लिए डॉक्टर इस टेबलेट को प्र चाहस एमजी या फिर सो एमजी की टेबलेट भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और अगर इंफेक्शन ज्यादा है तो फिर मॉनोसेफ इंजेक्शन लगाने की सला भी दी जाती है और दुस्तो इस्टेड़ी मानती है कि मॉनोसेफ और टेबलेट प्रेग्नेंसी और इस्तन पनक्रान लेवाली महिलाओं को ये टेबलेट बिना डॉक्टर की सलाके नहीं लेनी चाहिए तो आई दुस्तों बात कर लेते हैं मोनोसेफ और टेबलेट से होने वाले कुछ साइड इफेट्स के बारे में इस टेबलेट को लेने से डायरिया पेट में जलन गैस और जी में च लेने से होते हैं इसलिए इस टेबलेट को आप हमेशा खाना खाने के बाद में लें क्योंकि दुस्तों एंटिबायोटिक टेबलेट को हमेशा खाना खाने के बाद ही लेना चाहिए दुस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको अमारे द्वारत दीके जानकारी अच्छी लग करें.